New Broadcast option से क्या होता है वो मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ जैसे कि आप WhatsApp को जब on करते हो और यहाँ पर उपर 3.0 पर क्लिक करते हो तो यहाँ पर आपको New Broadcast का एक option मिलता है तो यह जो option है यह WhatsApp पर क्यों दिया गया है और इसको कैसे use करते हैं वो मैं आपको details में इस वीडियो में बताने वाला हूँ तो वीडियो को last तक देखना अगर अच्छी लगे तो चैनल को subscribe करना और वीडियो को like भी कर देना तो यहाँ पर सबसे पहले जब आप WhatsApp को on करते हो और यहाँ पर 3.0 पर क्लिक करते हो तो यहाँ पर जब आप new broadcast पर क्लिक करते हो तो यहाँ पर आपके mobile में जितने भी WhatsApp के contact number होते हैं मतलब आपके mobile में जितने भी contact number save होते हैं वो सारे number यहाँ पर आपको दिख जाएंगे यहाँ पर इस new broadcast के option में आप जिन भी contact number को select करते हो और उसको एक contact list में एक new broadcast list में डालते हो उन contact number में एक ही WhatsApp पर अगर आप message करना चाते हो तो वो जो message है वो सारे contact number को एक साथ चला जाता है जैसे कि मान लो अगर आप 10-12 लोगों को या फिर उससे ज्यादा लोगों को अगर आप एक साथ एक ही message को भेजना चाते हो जैसे कि कोई बड़ा message है उसको आप type करते हो और उसको एक साथ सारे लोगों को भेजना चाते हो और वो जो message है वो सारे लोगों को private ली जाएगा मतलब हर contact में private से चार्ट होकर वो message एक साथ चला जाएगा इसी तरके से ये जो new broadcast list है उसको use करते है जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते है new broadcast list में मैंने यहाँ पर 9-10 लोगों को select कर लिया है उसके बाद यहाँ पर आपको जब right पर click करते हो तो यहाँ पर आप देख सकते हैं उपर 10 participant लिखा हो है और उसके आप जब click करते हो तो यहाँ पर वो सारे participant का list यहाँ पर आजाता है तो यहाँ पर आप जो भी message type करोगे और यहाँ पर आप send पर click करोगे तो यह जो message है वो सारे 10 participant को एक साथ चला जाएगा और यहाँ पर यह whatsapp group ने है यह जो hello मैंने लिखा हो है और जो भी आप message लिखोगे वो सारे message एक साथ सारे लोगों को privately वो send हो जाएगा इसी तरके से whatsapp का जो broadcast list है उसको use करते है वीडियो अच्छी लगे तो please like करें and channel को subscribe करें Thank you